फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए vrat की एक ऐसी recipe लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही झटपट बनके रेडी हो जाती है सिर्फ 5 मिनट में, और खाने में उतनी ही क्रंची, उतनी ही टेस्टी, क्योंकि vrat में एक ही एक चीज खाते हुए बोर हो जाते हैं। तो आज मैं एक आपके लिए लेकर आई हूँ बिल्कुल डिफरेंट स्नैक जिसे आप vrat में खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। Hello friends, welcome to my channel Renu tadka kitchen corner. तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं और इस recipe को आप vrat के अलावा वैसे भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 2 aalu ले लिए हैं जिन्हें मैंने उबाल के छील लिया है और ये मीडियम साइज के aalu हैं। अब यहाँ पे ले लूंगी मैं एक बड़ा बर्तन और उसमें इन आलूओं को डाल दूंगी और इन्हें मैश कर लेना है। तो आप किसी मैशर से या चम्मच से या हाथों से इन्हें मैश कर सकते हैं। मैं इस फोक से इन्हें मैश कर रही हूँ। फ्रेंड्स, aalu को हमने अच्छे से मैश कर लिया है और अब मैं इसमें डाल दूंगी ये 2 हरी मिर्च जिसे मैंने इस तरह से कुचल लिया है ईमानदस्ते से। आप छोटे-छोटे टुकड़ों में बारीक काट सकते हैं। और ये मैंने ले लिया है 1 कप से थोड़ा सा कम sabudana. तो इसको मैंने 3-4 घंटे पहले भिगो दिया था और उसके बाद इसका जो भी पानी है वो सारा स्ट्रेन कर लिया था। तो ये भी मैं इसमें मिक्स कर दूंगी। अब यहाँ पे ले लिए मैंने ये आधा कप मूंगफली के दाने और इन्हें मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया था। इनको हमें ग्राइंड करना है, तो सारा ग्राइंड नहीं करना है, थोड़ा सा ही ग्राइंड करेंगे हम। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, vrat में इसे खा भी सकते हैं। ये आधा चम्मच मैं इसमें डाल दूंगी फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च। तो काली मिर्च को आप एकदम फ्रेश फ्रेश कूट के ही डालें इसमें, इसका इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है उसका। और अब मैं इसमें डाल दूंगी 1 चम्मच सेंधा नमक, क्योंकि vrat में सेंधा नमक ही खाते हैं तो मैंने यहाँ पे फुल 1 चम्मच सेंधा नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब aalu और sabudana को हमें अच्छे से हाथों से मैश कर लेना है ताकि इसका एक डो बन के रेडी हो जाए। तो sabudana को भी हमें मसल मसल के मिला लेना है आलूओं में ताकि मसाले भी हमारे डो में अच्छे से मिल जाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसका डो लगाकर बिल्कुल तैयार कर लिया है और इस तरह से इसको अच्छे से मसल लेना है, मथ लेना है ताकि sabudana और aalu और जो भी मसाले हमने डाले हैं, काली मिर्च और नमक, वो अच्छे से एक साथ मिल जाए सब में और एक अच्छा सा सॉफ्ट डो बन के तैयार हो जाए। अभी हाथों में ये चिपक रहा है मेरे, लेकिन थोड़ी देर बाद इसमें मैं ऑयल लगा लूंगी अपने हाथों में तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो ये देखिए कितना अच्छा डो बन के हमारा यहाँ रेडी हो गया है। ये देखिए हो गया ना एकदम परफेक्ट आटा। और अब मैं अपने हाथों में लगा लूंगी थोड़ा सा ऑयल और इसे पूरे हाथों में इस तरह से मसल लूंगी और ये जो डो था इसे 2 पोर्शन में डिवाइड कर लूंगी क्योंकि हमें 2 रोटियां बेलनी है। देखिए इस तरह से ऑयल लगाने के बाद में ये आटा है वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और हमें ये रोटियां बेलने में इस बहुत इजी भी रहेगी। अब इस बाउल को हटा दूंगी मैं साइड में और यहाँ पे रख लूंगी मैं एक पॉलिथीन।
फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे फ्लैट सरफेस पे या फिर रोलिंग पिन पे, चकले पे भी बेल सकते हैं, लेकिन इस पे अगर आप बेलेंगे पॉलीथीन में या कोई भी इस तरह का अगर आपके पास है तो उस पे आप हल्का सा ऑयल लगा के अगर आप उसे बेलेंगे तो बहुत ही इजीली बेल जाएगा ये और चिपकेगा भी नहीं। और जब हम इसको उठाएंगे तो भी बहुत ही आसानी से हम इसे उठा पाएंगे। और ये देखिए, ये मैंने एक डो रेडी कर लिया है बिल्कुल। और बेलन से इसे बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसे बेलना है और इसे दोनों तरफ से अलट पलट के बेलते रहना है ताकि दोनों तरफ ऑयल अच्छे से लग जाए। और बेलन पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए, जिसकी वजह से हमें इसे बेलने में बहुत ही आसानी रहेगी। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से मैं इसे उठा पा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छे से हमने ये पतली रोटी बेल के तैयार कर ली है sabudana और आलू की। और ये बिल्कुल भी ना तो टूटी है कहीं से, ना ही ये चिपकी है। तो चलिए अब इस sabudana और आलू की रोटी को nachos की शेप में काट लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ बना रहे हैं sabudana और आलू के nachos, जिसे आप vrat में खा सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसको स्क्वायर शेप में काट लूंगी। ये देखिए, आपके पास कोई नाइफ हो तो उससे भी काट लीजिए। मेरे पास पिज्जा कटर था तो मैंने पिज्जा कटर से काट लिया और एक स्क्वायर शेप दे दिया इसको। और इसके तीन इक्वल पोर्शन कर लूंगी मैं इस तरह से, और इस तरह से बड़े बड़े ट्रायंगल में इनको काट लूंगी। तो आप नाइफ के ऊपर ऑयल लगा लीजिए ताकि वो चिपके नहीं। तो यहाँ पे भी मैं थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर ऑयल लगा रही हूँ ताकि ये जब काटते वक्त ये चिपके नहीं। फ्रेंड्स, आप इसे अगर ट्रायंगल शेप नहीं देना चाहते हैं तो आप इसे स्क्वायर शेप में भी दे सकते हैं या फिर और किसी शेप में जो आप देना चाहें वो उस शेप में आप इसे काट सकते हैं। और ये recipe vrat के लिए तो है ही, बड़ों को भी पसंद आएगी, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। अगर आप vrat के लिए नहीं बना रहे हैं तो इसमें और फ्लेवर्स भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि vrat में हम बहुत ही लिमिटेड चीजें यूज करते हैं। लेकिन अगर आप vrat के लिए नहीं बना रहे हैं तो इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, ओरिगेनो भी डाल सकते हैं या कुछ और चाट मसाला वगैरह डाल के बच्चों के लिए बनाइए। एकदम हेल्दी होगा बच्चों के लिए ये nashta. तो ये देखिए, हमने सारे कट करके रेडी कर लिए हैं। तो nachos हमारे कट के रेडी हो गए। यहाँ पे ले लिए मैंने एक प्लेट और उसमें इन nachos को हम डाल देंगे। और ये देखिए कितनी आसानी से मैं इन्हें उठा पा रही हूँ, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे हैं। अगर आपके पास इस तरह की पॉलीथिन नहीं है तो घर में यूजली जो सब्जियों में पॉलीथिन आई है उसको अच्छे से कपड़े से पोंछ के साफ करके और उसके ऊपर हल्का सा ऑयल ग्रीस करके आप उसके ऊपर भी इस तरह से बेल सकते हैं। तो ये देखिए सारे nachos हमने प्लेट में डाल लिए हैं। अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने की ओर। यहाँ पे ले लिया है मैंने रिफाइंड ऑयल और इसको गर्म कर लिया है और इसमें एक एक करके nachos को हमें डालना है। तो धीरे धीरे सावधानी के साथ सारे nachos को मैं इसमें डाल दूंगी।
और मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई कर लेना है। सिर्फ तीन मिनट लगेंगे इन्हें फ्राई होने में। तो sabudana ke nachos हमारे बनके रेडी हो गए हैं। चलिए इन्हें एक प्लेट में डेकोरेट कर लेते हैं। ये तो ये देखिए कितना अच्छा ट्रायंगल शेप आया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। फ्रेंड्स, sabudana ke nachos मार्केट के nachos की तरह एकदम क्रिस्पी हैं, पफी हैं और आधे घंटे तक भी ये बिल्कुल क्रिस्पी रहेंगे और खाने में एकदम टेस्टी हैं। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता गार्निश कर दूंगी। चलिए आपको मैं एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से भी कितने सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है। और आप चाहें तो इनके ऊपर नींबू का रस डाल के या फिर थोड़ा सा नमक और सेंधा नमक डाल के और काली मिर्च डाल के भी इन्हें डेकोरेट करके खा सकते हैं। उससे भी इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो रेडी है हमारे sabudana aur aloo के nachos. तो फ्रेंड्स, इस Navratri आप इस recipe को जरूर ट्राई कीजिए, बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है और खाने में उतनी ही टेस्टी है। I hope आपको मेरी recipe पसंद आई होगी। तो बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ, मेरे channel Renu tadka kitchen corner को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करना कि आपको मेरी recipe कैसी लगी।